नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका bharat live में। आज जो खबर आ रही है वो पिछले दो तीन दिनों से बिहार की राजनीति में बहुत ज़्यादा उमस पैदा किए हुए है। लालू प्रसाद को लेकर के जिस तरह से सुशील मोदी ने उनके द्वारा फोन पे बात किए जाने के मामले को उछाला, उसका फायदा भले ही नहीं मिल पाया हो, जिस तरह से देखा जा रहा है उस तरह से नहीं मिल पाया। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि जो काम करना था वो सुशील मोदी ने कर दिया था और उसका फायदा कहीं ना कहीं मिल गया था। लेकिन इन सब में क्या कानून और न्यायालय को प्रभावित कर पाएंगे? क्योंकि इस मामले को लेकर के कहा जा रहा था कि लालू प्रसाद की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। उनके जेल से फोन पर बात करने को लेकर के कई तरह की बातें चल रही थी और इसके चलते ही कहा जा रहा है कि उन्हें केली बंगले से फिर से शिफ्ट कर दिया गया था पेइंग वार्ड में रिम्स के। लेकिन इन सब के बीच, जैसा कि हम पहले से आपको बताते आ रहे हैं कि आज सत्ताईस तारीख है और आज सुनवाई है लालू प्रसाद के जमानत पर। आज सुनवाई और सुनवाई के बाद ये पूरी पूरी संभावना व्यक्त की जा रही है उनके वकील के द्वारा कि आज उनकी जमानत हो जाएगी, लालू प्रसाद जेल से बाहर आ जाएंगे। इन सब मामलों पर जो बातें हम आपको बताने जा रहे हैं उसका लब्बोलुआब सिर्फ इतना ही है कि कुल पांच मामलों में लालू प्रसाद को सजा सुनाई जानी थी। चार मामले की सुनवाई हो चुकी है, उसमें सजा भी लालू प्रसाद को दे दिया गया है, जिसमें से आपको दो मामले में, देवघर और चाईबासा मामले में उन्हें जमानत मिल चुकी है। बाकी के जो दो मामले हैं उन मामलों पर लगातार सुनवाई चल रही थी और उसमें उनकी सजा की आधी अवधि पूरी नहीं हो पाई थी। आज उन्हीं मामलों पर सुनवाई होने वाली है। आपको बता दें कि डोरंडा मामले में आज सुनवाई होने वाली है, जिसमें एक पॉइंट तीन नौ करोड़ के अवैध निकासी का मामला था। इस मामले पर उनकी सजा हुई थी और इसको लेकर के लगातार चल रहा था कि ये सजा छब्बीस तारीख तक पूरी हो जा रही है, आधी अवधि जो है उसको पूरी हो जा रही है। कहा जा रहा है उनके सूत्रों के द्वारा और जानकार बता रहे हैं कि केली बंगले से उन्हें अस्पताल में शिफ्ट भी इसीलिए किया गया है कि यहां से उन्हें अब जमानत मिलेगी और जमानत मिलने के बाद वो सीधे बाहर आएंगे। जमानत मिलने के बहुत सारे तथ्यों और तर्कों पर बातें होने के बाद ये स्पष्ट हुआ है कि आज लालू प्रसाद बाहर आ सकते हैं। आपको बता दें कि इतना ही नहीं है, लालू प्रसाद की मुश्किलें भी कम नहीं हैं, क्योंकि सी बी आई ने लालू प्रसाद को जमानत नहीं देने की भी बात कही है। इसको लेकर के न्यायालय संज्ञान ले सकता है। पर लगातार जिस तरह से लालू प्रसाद अर्जी पर अर्जी दिए जा रहे हैं और न्यायालय के सामने गुहार लगा रहे हैं, आज झारखंड हाईकोर्ट के सुनवाई में संभावना व्यक्त की जा रही है लालू प्रसाद के समर्थक और उनके वकील के द्वारा कि आज उनको जमानत मिल जाएगी और लालू प्रसाद जेल से बाहर होंगे। आपको बता दें कि चारा के नाम पर नौ सौ पचास करोड़ का ये बड़ा मामला सामने आया था। इस मामले में कई लोगों को आरोपी बनाया गया था, कई लोगों की सजा भी हुई थी, कई लोगों को बरी भी कर दिया गया है, जिसमें जगन्नाथ दिवंगत जगन्नाथ मिश्रा भी हैं। पर अब लालू प्रसाद पर आकर के मामला अटका हुआ है। अब देखने वाली बात होगी कि लालू प्रसाद को आज किस आधार पर और किस तरह से जमानत मिलती है। हालांकि उनके विरोधियों ने जिस तरह से फोन पे बात करने का मामला सामने रखा था, उसे लेकर के लगातार ये संभावना व्यक्त की जा रही है और जानकार बता रहे हैं कि उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं, क्योंकि ये मामला भी वकील जरूर उठाएंगे कि किस तरह से लालू प्रसाद जेल और जेल के मैनुअल का उल्लंघन कर रहे हैं। इसके बाद भी संभावना व्यक्त करना और आसान्वित होना निश्चित रूप से एक बड़ी बात है और इस बात को लेकर के कहीं ना कहीं लालू प्रसाद के समर्थक, उनके परिवार के सदस्य और उनके वकील पूरी तरह से आसान्वित हैं कि आज न्यायालय का फैसला आ जाएगा और लालू प्रसाद जेल से बाहर होंगे। अगर ऐसा होता है तो निश्चित रूप से लालू प्रसाद और उनके शुभचिंतकों के लिए एक बड़ी खबर होगी। इंतजार कीजिए, जैसे ही कोर्ट की कार्रवाई शुरू होती है, फैसले आते हैं, हम आपके साथ फिर जुड़ेंगे। नमस्कार।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह बिहार के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।